तो Haryana Congress की सत्याग्रह के तहत Chandigarh में Congress के कई नेता और कार्यकर्ता मौजूद रहे। इस बीच Haryana Congress प्रदेश अध्यक्ष Udaybhan से हमारे सहयोगी मृदुल यादव ने खास बातचीत की।
पूरे देश भर के अंदर Congress आज सत्याग्रह आंदोलन चला रही है। राहुल गांधी की सदस्यता रद्द होने के बाद लगातार जो है आंदोलन जारी है। हरियाणा के भी Congress के जो नेता हैं वो लगातार सत्याग्रह में यहाँ पे आंदोलन बैठे हुए हैं। आप देख सकते हैं किस प्रकार यहाँ पे गांधी जी की तस्वीर यहाँ पर रखी हुई है और जो तमाम Congress के जो नेता हैं वो यहाँ पर बैठे हुए हैं। सत्याग्रह यहाँ पे आंदोलन किया जा रहा है, मौन रखकर यहाँ पर आंदोलन किया जा रहा है। इसी बीच जो Haryana Congress के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो हमारे साथ हैं, Udaybhan जी हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करेंगे। सर, यदि आज की बात की जाए, सत्याग्रह आंदोलन चलाया जा रहा है, क्या कुछ मुद्दा है?
सीधा मुद्दा है कि जिस तरह से देश में संवैधानिक संस्थाओं का जो दुरुपयोग किया जा रहा है, एक सुनियोजित तरीके से एक साजिश के तहत एक एक करके विपक्ष के नेताओं को रास्ते से हटाने का काम चल रहा है। जो इस देश ने हमारे विपक्ष के नेताओं पर कभी कोई बोलता है सरकार के खिलाफ तो ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स जैसे हथियारों का इस्तेमाल किया जाता है। और चाहे कोई जुडिशरी है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन है, चाहे ईडी, सीबीआई और सीएजी और सीवीसी, सभी को एक तरह से कब्जा करने का प्रयास किया जा रहा है। और ये जो सीधा सा स्पष्ट है कि भाई 19 का ये मामला है, 22 तक कुछ नहीं हुआ। 22 में जो कंप्लेनेंट है वो हाई कोर्ट में जाता है और अपने ही प्रोसीडिंग को रुकवाने पर एप्लीकेशन देता है और उसको स्टे लाता है। 7 फरवरी को जो राहुल जी अपना स्पीच देते हैं और अदानी और इनका नरेंद्र मोदी जी को उनका जो है बेनकाब करने का काम करते हैं कि भाई किस तरह से आपस में ये मिले हुए हैं, साजिश में जो षड्यंत्र चल रहा है तो उसको वो बेनकाब करने का काम करते हैं। और उसके ठीक 9 दिन बाद हाई कोर्ट से वो एप्लीकेशन वापस लेता है क्योंकि वो जज बदल दिया जाता है। और जज बदल करके 27 फरवरी को शुरुआत करते हैं, 23 मार्च को वो सजा सुना देता है। कोई ना इंक्वायरी हुई, ना कोई किसी का बयान हुए, ना कोई भी उसमें प्रोसीडिंग कोई पूरी की गई, ना ही जिस जो कंप्लेनेंट था ना उसको कोई मानहानि की गई। कोई ना कोई इसमें ये प्रायोजित ये फैसला है और इसको हम कानूनी तौर से भी हम इसको ऊपर लेकर के जाएंगे और सड़क पर भी लड़ाई लड़ेंगे।
सर, आज गांधी जी की यहाँ पे फोटो लगाकर सत्याग्रह आंदोलन किया जा रहा है, आगे की क्या रणनीति रहने वाली है Congress की?
आगे की रणनीति हम पूरा सड़क से लेकर संसद तक सब जगह इसकी लड़ाई लड़ेंगे, विधानसभा में लड़ाई लड़ेंगे, हर ब्लॉक स्तर पर रैलियां करेंगे, हर जिला पर रैली करेंगे, प्रदेश में रैलियां करेंगे, जनता के बीच में जाएंगे। भाई अल्टीमेटली और तो कोई कारण बचा ही नहीं, अल्टीमेटली जाना तो जनता के बीच में ही है, इसका फैसला भी जनता के बीच में होना है, तो इसलिए जनता के बीच में ले जाना है।
तो ये थे हमारे साथ Congress प्रदेश अध्यक्ष Udaybhan, जिनसे हमने खास बातचीत की और उन्होंने यही कहा कि लगातार जो Congress है उसका प्रदर्शन जारी रहेगा और जो अभी तक जो तमाम मुद्दा जो राहुल गांधी के ऊपर चल रहा था उसको लेकर लगातार जो Congress है उसका सत्याग्रह आंदोलन आज चल रहा है और आगे की भी रणनीति इसी प्रकार रहेगी कि लगातार आंदोलन प्रदेश भर के अंदर और देश भर के अंदर किए जाएंगे। कैमरामैन मनिंदर के साथ मृदुल यादव, MH1 prime, Chandigarh.